नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो पर आप लोगों के लिए एक और गुड न्यूज़ है, क्योंकि दोस्तों हमारे छत्तीसगढ़ में फिर से एक नई भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। तो चलिए आज के इस वीडियो पर आप लोगों को बताते हैं कि किस विभाग में कितने पदों के लिए रिक्वायरमेंट जारी किया गया है। सो फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब की साइड में दिए बेल आइकन को एक बार प्रेस कर दीजिए। तो फ्रेंड्स, जो रिक्वायरमेंट जारी हुआ है वो कार्यालय जिला एवं सत्र न्यायाधीश रायपुर में जारी हुआ है। चलिए यहाँ पर आपको विस्तार से बताते हैं। सीधी भर्ती हेतु विज्ञापन आवेदन पत्र प्रस्तुत करने की प्रारंभिक तिथि है उनतीस बारह दो हज़ार इक्कीस प्रातः ग्यारह बजे से। आवेदन पत्र प्रस्तुत करने की अंतिम तिथि है इकतीस एक दो हज़ार बाईस संध्या पाँच बजे तक। उसके बाद देखते हैं कि कितने पदों के लिए नोटिफिकेशन जारी हुआ है। तो यहाँ पर कुल सड़सठ पदों के लिए रिक्वायरमेंट जारी हुआ है, जिसमें से स्टेनोग्राफर अंग्रेजी के लिए दो पद, स्टेनोग्राफर हिंदी के लिए दस पद, सहायक ग्रेड तीन के लिए पचास पद तथा भृत्य के लिए पाँच पद। इस प्रकार से कुल सड़सठ पदों के लिए रिक्वायरमेंट जारी किया गया है। चलिए आगे अब देखते हैं कि जो रिक्वायरमेंट जारी हुआ है उसके लिए योग्यता क्या है, उसके वेतनमान क्या है तथा इसके भर्ती के क्या नियम हैं। तो यहाँ पर जो स्टेनोग्राफर हिंदी तथा स्टेनोग्राफर अंग्रेजी के लिए जो रिक्वायरमेंट जारी हुआ है उसके लिए वेतनमान तथा योग्यता तथा शर्तें सब एक समान है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले देखते हैं वेतन। वेतन पुनरीक्षण नियम दो हज़ार सत्रह के अंतर्गत मैट्रिक्स लेवल सात रुपये अट्ठाईस हज़ार सात सौ से इक्यानवे हज़ार तीन हज़ार रुपये इसका वेतन रहेगा। शैक्षणिक योग्यता है आवेदक भारत का नागरिक होना चाहिए, किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से अनारक्षित वर्ग के लिए न्यूनतम पैंतालीस एवं आरक्षित वर्ग के लिए न्यूनतम चालीस प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक की उपाधि होना अनिवार्य है। छत्तीसगढ़ या मध्य प्रदेश शीघ्र लेखन तथा मुद्रा लेखन परीक्षा बोर्ड या शासन द्वारा मान्यता प्राप्त किसी भी अन्य समक्ष बोर्ड द्वारा अंग्रेजी के लिए अंग्रेजी शीघ्र लेखन एवं हिंदी के लिए हिंदी शीघ्र लेखन एवं मुद्रा लेखन परीक्षण उत्तीर्ण करने का प्रमाण पत्र होना अनिवार्य है। उसके बाद चौथा है किसी भी विश्वविद्यालय या राज्य सरकार या केंद्र सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त किसी संस्था से diploma in computer application D C A का प्रमाण पत्र, साथ ही एम एस वर्ड तथा इंटरनेट का न्यूनतम ज्ञान होना अनिवार्य है। उसके बाद देखते हैं सहायक ग्रेड तीन के लिए क्या योग्यता एवं क्या शर्तें हैं। तो इसके लिए वेतनमान पुनर्निरीक्षण नियम दो हज़ार सत्रह के अंतर्गत मैट्रिक्स लेवल चार रुपये उन्नीस हज़ार पाँच सौ से पैंसठ हज़ार रुपये तक रहेगा। शैक्षणिक योग्यता में आवेदक भारत का नागरिक होना चाहिए, किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से अनारक्षित वर्ग के लिए न्यूनतम पैंतालीस एवं आरक्षित वर्ग के लिए न्यूनतम चालीस प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक की उपाधि होना अनिवार्य है। छत्तीसगढ़ या मध्य प्रदेश तथा मुद्रा लेखन परीक्षण बोर्ड या शासन द्वारा मान्यता प्राप्त किसी अन्य समक्ष बोर्ड द्वारा हिंदी मुद्रा लेखन परीक्षा उत्तीर्ण करने का प्रमाण पत्र भी होना अनिवार्य है। कि इसके लिए भी किसी भी विश्वविद्यालय या राज्य सरकार के केंद्र या केंद्र सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त किसी संस्था से डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन प्रमाण पत्र के साथ एम एस वर्ड तथा इंटरनेट का ज्ञान होना भी अनिवार्य है। हिंदी मुद्रा लेखन परीक्षा उत्तीर्ण न होने वाले अभ्यर्थी आवेदन पत्र प्रस्तुत न करें।
उसके बाद है भृत्य पद के लिए वेतनमान। छत्तीसगढ़ वेतनमान पुनर्निरीक्षण नियम दो हज़ार सत्रह के अंतर्गत वेतन मैट्रिक्स लेवल पंद्रह सौ पंद्रह हज़ार छः सौ से उनचास हज़ार चार सौ तक के लिए इसका वेतनमान है। शैक्षणिक योग्यता है आवेदक छत्तीसगढ़ राज्य का मूल निवासी आवेदक छत्तीसगढ़ राज्य का मूल निवासी होना चाहिए। न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता कक्षा पाँचवीं की परीक्षा उत्तीर्ण होना एवं अधिकतम शैक्षणिक योग्यता कक्षा आठवीं की परीक्षा उत्तीर्ण होना है। कक्षा आठवीं से अधिक शैक्षणिक योग्यता का अभ्यर्थी भृत्य पद के लिए अयोग्य होगा। भृत्य पद के लिए आवेदक स्वयं का शपथ पत्र इस संबंध में प्रस्तुत करेगा कि उसकी शैक्षणिक योग्यता कक्षा आठवीं से अधिक नहीं है। उसके बाद है इस भर्ती के लिए आयु सीमा। तो प्रत्येक अभ्यर्थी पात्र होंगे जिनकी आयु एक जनवरी दो हज़ार बाईस को अट्ठारह वर्ष से कम एवं तीस वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। परंतु छत्तीसगढ़ के स्थानीय मूल निवासी अभ्यर्थियों के लिए उच्चतम आयु सीमा चालीस वर्ष होगी। छत्तीसगढ़ राज्य के स्थानीय निवासी अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, महिला इत्यादि के लिए अधिकतम आयु सीमा में राज्य शासन द्वारा छूट दी गई है। वे छूट यथावत लागू रहेगी तथा सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा आयु के संबंध में समय समय पर जारी दिशा निर्देश के आधार पर अभ्यर्थियों को आयु में भी छूट दिया जाएगा। छत्तीसगढ़ राज्य के बाहर या अन्य राज्यों के आवेदकों के लिए अधिकतम आयु सीमा तीस वर्ष होगी। सो फ्रेंड्स, इस रिक्वायरमेंट से संबंधित फुल डिटेल से जानकारी देखने के लिए हमारे वेबसाइट New Sarkari Yojana डॉट कॉम पर जाकर आप विजिट कर सकते हो। वहां पर आपको विस्तार से ए टू जेड जानकारी पूरा मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, इसके लिए सिंपली डिस्क्रिप्शन पर लिंक दिया है, वहां से जाके वहां से भी आप जा सकते हो, या फिर सिंपली गूगल पर New Sarkari Yojana डॉट कॉम सर्च करके आप भी वहां से जा सकते हो।